कोलेस्ट्रॉल का रक्त में बढ़ जाना और कहें परिवार के अन्य सदस्यों में भी ये बीमारी होना, ये भी एक कारण हो सकता है, वो भी एक लक्षण हो सकता है। लेकिन कुछ भी हो, एक बार डॉक्टर की सलाह लेना बहुत ही आवश्यक है। ये ये भी बात यहाँ पर वो कहते हैं। शरीर में जो अंग है उसे रक्त जो पंप करता रहता है, इसमें जो कमजोरी आ जाती है। प्रणाम, मैं रिहाना यस, अति उत्तम Vidhyaashram की HINDI प्रवक्ता। मेरे फर्स्ट PUC के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपको जो आपके लिए छठा पाठ यानी सिक्स्थ चैप्टर जो है आपके लिए दिल का दौरा और एंजाइना, इस पाठ के बारे में जानकारी दूंगी। पहले हम इस पाठ के जो लेखक हैं डॉक्टर यतीश अग्रवाल, इनके बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। डॉक्टर यतीश अग्रवाल ये एक चिकित्सक है और चिकित्सा विज्ञान पर इन्होंने बहुत सारे लेख लिखे। रोगों के जो लक्षण होते हैं और इसका जो निवारण है, ये सारी बातों पर इन्होंने जो है बहुत सारी प्रमुख कृतियां जो है इन्होंने रची है। यतीश अग्रवाल का जो जन्म है 20 जून उन्नीस सौ उनसठ में इनका जन्म हुआ। 20 जून 20 जून 1959 में इनका जो जन्म है वो बरेली उत्तर प्रदेश में हुआ था। और उनकी प्रमुख कृतियां इस प्रकार है, इनकी प्रमुख जो रचनाएं ये हंड्रेड्स लाइफ्स, दागदार बाबू, रिवर्स बैक पेन और high blood pressure, heart attack आदि इनकी प्रमुख रचनाएं। ये दिल्ली के सफदरजंग हॉस्पिटल में वरिष्ठ आचार्य के पद पर क्या है सेवारत है। जो आपके लिए पाठ है दिल का दौरा और एंजाइना, ये पाठ जो कि स्वास्थ्य के 200 सवाल पुस्तक से ली गई है, जो कि आज का जो सामाजिक जीवन है जो संघर्ष और तनाव से भरा है, ऐसे जीवन में दिल का दौरा एक सामान्य बीमारी है। जो दिल का दौरा है वो एक सामान्य बीमारी है। इसके बचाव और मुक्ति पाने के उपाय इस लेख में दिए गए, जो आपके लिए क्या है जो पाठ है इसमें दिए गए हैं।
साथ ही साथ विद्यार्थियों को दिल का दौरा और एंजाइना जो है, जैसी घातक जो बीमारियां हैं, इस बीमारियों से अवगत कराने के उद्देश्य से इस पाठ का चयन भी हुआ है। दिल का दौरा और एंजाइना किसे कहते हैं? दिल का दौरा और एंजाइना हृदय के दो बीमारियों के रूप हैं। दिल का दौरा और एंजाइना जो है हृदय के बीमारी, जो हृदय से संबंधित, दिल से संबंधित जो बीमारी है, उसके दो रूप हैं। जो दिल है वो हमारे शरीर का महत्वपूर्ण अंग है। ये जो शरीर के हर एक अंगों को रक्त जो है वो पंप करता है, यानी पहुंचाता है। ये महत्वपूर्ण एक अंग भी है। तो जो है ये दिन रात मेहनत करता ही रहता है। जब किसी एक, यानी यहाँ पर जो धमनियां हैं, उन धमनियों में कोरोनरी धमनियां जो दो हैं, उनमें अगर कोई सिकुड़न आ जाए या किसी कारण इसमें ये क्या है सिकुड़ जाए, तब जो है दिल की संबंधित बीमारी आती है। तो यहाँ पर जो दिल दिन रात काम करता है, जो कि उसके लिए भी कुछ ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। ऊर्जा यानी शक्ति, शक्ति की आवश्यकता पड़ती है। तो अगर जो ये दो धमनियां जो है, इसकी बहुत सारी जो है शाखाएं हैं। ये दो मुख्य धमनियां हैं जो कि दिल को ऊर्जा देती है। अगर इस धमनियों में कहें कोई कारण से सिकुड़न यानी सिकुड़ जाए तो दिल की संबंधित बीमारी आती है। यानी अगर इसमें सिकुड़न भी आ जाए तो दिल काम करता ही रहता है, अपना वो काम करता है। जब उसमें ये काम करने की क्षमता जो है कम हो जाती है, क्योंकि इसमें अगर सिकुड़न आ जाए तो क्या है दिल को उतनी ऊर्जा नहीं मिलती, तब वो अपने कार्य में असमर्थ हो जाता है। तब जाके ये बीमारी जो है, दिल की संबंधित जो बीमारी है वो आ जाती है। तो दिल के लिए ऊर्जा बहुत ही आवश्यक, यानी दिल के लिए ऊर्जा बहुत ही एक आवश्यक चीज है। और दिल जो है शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग है। दिल ही जो है हमारे अंगों को जो है रक्त पहुंचाता है। इसीलिए दिल जो है इंसान के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एक अंग है। तो जब किसी भी एक धमनी में क्या है सिकुड़न आ जाती है या रुकावट आ जाती है, तो क्या है उसी को एंजाइना कहा जाता है। एंजाइना का ही क्या है उग्र रूप हार्ट अटैक यानी दिल की संबंधित बीमारी है, जो कि हार्ट अटैक जिसे कहते हैं। तो ये जो काम करता है, शरीर में जो अंग है उसे रक्त जो पंप करता रहता है, इसमें जो कमजोरी आ जाती है उस वक्त ठीक से रक्त क्या है पंप नहीं होता, उसी वक्त ये बीमारी जो है आ जाती है। इसके कुछ लक्षण हैं। ये रोग बहुत सारे कारणों से आते हैं। इस रोग के कई लक्षण हैं, जैसे कि अनियमित रक्तचाप यानी बीपी। बीपी जो है ये अनियमित रक्तचाप है। फिर डायबिटीज, किसी को क्या है शुगर की बीमारी जब आ जाती है या मोटापा बढ़ जाने से, इस तरह से बहुत सारे लक्षण जो है इन ये रोग के कारण है। यहाँ पर जो रक्त जो है अनियमित तौर पर जो रक्त छाप जो बन जाता है, जिसे बीपी कहा जाता है, ये भी एक कारण है ये बीमारी आने का। और क्या है डायबिटीज यानी शुगर जब आ जाती है, ये भी ये भी एक कारण है ये बीमारी आने के लिए। और क्या है बहुत ज्यादा ही मोटापा जो है वो भी एक कारण है ये बीमारी आने की वजह। और क्या है मानसिक तनाव, जो आजकल का जो जीवन है, शहरी जीवन, इसमें मानसिक तनाव बढ़ता जा रहा है, ये भी एक कारण है जो कि ये बीमारी के बीमारी आने का, ये बीमारी आने का ये भी एक कारण है। और जो है बहुत अधिक मात्रा में शराब पीना, ये भी एक कारण है। और धूम्रपान करना, ये भी एक कारण है। अधिक धूम्रपान, सिगरेट वगैरह का सेवन करना, से पीना, ये भी एक क्या है कारण है। और जो है वसायुक्त खाद्य का सेवन, वसायुक्त खाद्य का सेवन यानी यहाँ पर जो आजकल का जो लाइफस्टाइल बन गया है, वसायुक्त खाना यानी जंक फूड आजकल इसे खाया जाता है। और जो कि हमेशा कुर्सी में बैठकर काम करना, जो कि शहरी जीवन है, जो कि बहुत ही व्यस्त रहता है और क्या है तनाव से भरा हुआ और कुर्सी पर बैठकर चौबीसों घंटे काम करना, ये भी एक कारण है इस बीमारी का आना। और साथ ही साथ धूम्रपान, सिगरेट पीना भी एक यहाँ क्या है एक तरीके का यहाँ पर फैशन बन गया। आजकल लड़के ही नहीं लड़कियां भी इसका क्या है सेवन करती हैं, सिगरेट वगैरह पीती हैं, इसीलिए ये बीमारी जो है क्या है बढ़ती जा रही है। और पहले तो ये जो है स्त्रियों में कम नजर आती थी बीमारी, लेकिन आजकल जो शहरी जीवन, जो चकाचौंध का जीवन है, इसमें स्त्रियां जो है लड़कियां भी क्या है इसका सेवन कर रही है, मदिरा पी रही है, यानी शराब पी रही है, तनाव भरा जीवन गुजार रही है। इस वजह से स्त्रियों में भी ये लक्षण पाए जा रहे हैं, ये बीमारी आ रही है, ये बीमारी जो है उनमें भी नजर आ रही है। कोलेस्ट्रॉल का रक्त में बढ़ जाना और क्या है परिवार के अन्य सदस्यों में भी ये बीमारी होना, ये भी एक कारण हो सकता है, वो भी एक लक्षण हो सकता है। और जो कुर्सी पर बैठकर काम करते हैं उनमें कोई शारीरिक क्या है परिश्रम नहीं होता, इसी वजह से ये भी एक बीमारी आने का कारण है। और जो है शहरी चकाचौंध की जो जिंदगी है, इसमें जो है दिखावा और जो है फैशन के तौर पर सिगरेट वगैरह पिया जाता है, लड़कियां भी आजकल पी रही है, ये भी एक कारण है ये बीमारी आने का। और क्या है पहले तो ये ज्यादातर पुरुषों में नजर आ रही थी, आजकल शहरी चकाचौंध में जो लड़कियां मदिरा पी रही है और जो है सिगरेट का सेवन करती है, इनमें भी ये लक्षण, ये बीमारी पाई जा रही है। और यहाँ पर व्यायाम के लिए शहरी जीवन में समय नहीं है और इसीलिए शहरी लोगों में ये ज्यादा नजर आती है। गांव की तुलना में गांव की जो जिंदगी है उसमें गांव के जो लोग हैं वो अधिकतर परिश्रम करते हैं और क्या है जंक फूड जो है वो ज्यादा खाते नहीं, जंक फूड जो है उसका इस्तेमाल नहीं करते, इसीलिए शहरी लोगों में जो है ये लो ये क्या है ये रोग अधिक पाया जाता है। और गांव के जो लोग हैं व्यायाम करते हैं, परिश्रम करते हैं, इसीलिए उनमें ये लक्षण कम पाए जाते हैं, उनमें ये रोग कम दिखाई देता है शहरी लोगों की तुलना में।
ये सब कारण है ये बीमारी आने के लिए। ये रोग किन कारणों से होता है तो रक्त में कोलेस्ट्रॉल का बढ़ जाने की वजह से भी ये बीमारी आती है। और परिवार के अन्य सदस्यों में भी अगर ये रोग है तो उस कारण से भी ये बीमारी आती है। और व्यायाम तथा शारीरिक मेहनत ना करने की वजह से, यानी यहाँ पर व्यायाम जो है वो शहरी लोगों के लिए समय नहीं है व्यायाम करने के लिए। उनका जो जीवन है बहुत ही व्यस्त रहता है, इस वजह से भी ये बीमारी आती है। और क्या है, चौबीसों घंटे यानी कुर्सी पर बैठकर करने वाली नौकरी से भी ये बीमारी आती है, क्योंकि वहां पर शारीरिक परिश्रम नहीं किया जाता। कुर्सी पर बैठकर जो काम करते हैं इन लोगों में भी जो है ये बीमारी ज्यादातर देखी गई है, क्योंकि उनमें शारीरिक परिश्रम नहीं होता, इस वजह से। ये किस उम्र का रोग है? यहाँ पर यतीश अग्रवाल कहते हैं कि ये जो बीमारी है वो क्या है, 35 साल की उम्र से भी जो बड़ी उम्र होती है, यानी 45 इयर्स के बाद जो उम्र होती है, इन लोगों में ये रोग देखा जाता है। लेकिन वो यहाँ पर ये भी बता रहे हैं कि युवा अवस्था में भी ये रोग जो है देखा जा रहा है, क्योंकि क्या है, इनके पास एक युवा जिसकी उम्र सिर्फ 23 साल की थी, यानी 23 इयर्स की थी, उस युवा में भी क्या है ये बीमारी देखी गई है। क्योंकि क्या है, आजकल का जो शहरी जीवन है जो कि बहुत ज्यादा ही क्या है ये रोग आने का कारण शहरी जीवन और शहरी चकाचौंध, धूम्रपान का सेवन और जो है क्या है तनाव भरी जिंदगी, अकेली जिंदगी, अकेलापन, ये सब जो है शहरी लोगों में ज्यादा बढ़ रहा है। इसका कारण यही है कि कम उम्र के लोगों में भी ये बीमारी देखी जा रही है। इस तरह से यतीश अग्रवाल कह रहे हैं। और साथ ही साथ वो ये भी बता रहे हैं कि यहाँ पर कुर्सी पर बैठकर जो काम करते हैं, शारीरिक परिश्रम वहां पर नहीं होता, ऐसे लोगों में भी जो कि बहुत कम उम्र के होते हैं उनमें भी ये रोग पाया जा रहा है। और स्त्रियां जो हैं, पुरुषों की तुलना में जो स्त्री हैं उनमें ये रोग कम पाया जाता है, ये भी यतीश अग्रवाल कहते हैं।
यहाँ पर देखिए रोग के प्रमुख लक्षण क्या है, तो सीने में बाएं और प्राणलेवा दर्द, सीने में जो है बाईं और प्राणलेवा दर्द जो है वो होता है, इसका लक्षण। ये जो दर्द है वो गर्दन, बाह और क्या है उंगलियों तक क्या है फैल जाता है। ये दर्द जो है उंगलियों, पैरों की उंगलियों तक फैल जाता है, प्राणलेवा दर्द उठने लगता है, ये एक लक्षण है। और इसके साथ ही जोरों का पसीना जो है छूटने लगता है। जो व्यक्ति में इस तरह की बीमारी होती है उसे क्या है, क्या है प्राणलेवा दर्द बाईं ओर उठने लगता है, गर्दन और उसके बाह और उसके उंगलियां जो कि पैरों की उंगलियों से होते हुए ये सा-, ये क्या है पैरों की उंगलियों तक बढ़ने लगता है ये दर्द, और साथ ही साथ उसे जोरों का पसीना जो है छूटने लगता है और घबराहट उसे होने लगती है। इसके साथ साथ जो है मितली की शिकायत, मितली की शिकायत यानी वॉमिटिंग सेंसेशन भी उसे होने लगती है। ये क्या है इसके लक्षण है। जब इस तरह का कोई रोगी जो कि ये सारे लक्षण उसमें है तो क्या है ऐसा जो कि दिल का दौरा अगर उसे पड़ गया है तो उसका प्राथमिक उपचार के लिए क्या-क्या कदम उठाया, उठाने चाहिए, इसके बारे में क्या है यतीश अग्रवाल कहते हैं। इस तरह की अगर किसी की स्थिति हो गई है और उसे क्या है दिल का दौरा पड़ने पर जो प्राथमिक उपचार के लिए क्या-क्या कदम उठाए जाए इसके बारे में बताए रहे। तो पहले तो उस रोगी को पीठ के बल सुलाया जाए, पीठ के बल उसे सुलाया जाए। इससे पहले अगर कोई डॉक्टर आसपास में है तो उसे बुलाया जाए, उसके बाद इस व्यक्ति को पीठ के बल पर सुलाया जाए। अगर कोई रोगी कहें इस दौरे से, कहें दिल के दौरे से पीड़ित है तो पहले क्या है पहले डॉक्टर को बुलाया जाए, फिर क्या है उसे पीठ के बल पर लिटाया जाए। अगर कोई रोगी कहें पहले से ही इस रोग का, इस रोग का रोगी है तो उसके पास जो है सैबिटिट नामक जो गोली रहती है उसके जीभ के नीचे रख दिया जाए, वो चूसता रहे। फिर क्या है यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि पहले से ही अगर वो इस रोग का रोगी है तो उसके पास जो दवाई रहती है उसके जीभ के नीचे रखा जाए, क्योंकि ताकि वो चूसता रहे। फिर यहाँ पर अचानक किसी व्यक्ति को क्या है इस तरह का दौरा पड़ जाए, दिल का दौरा पड़ जाए तो उसे क्या है पीठ के बल लिटाया जाए और क्या है डॉक्टर को तुरंत बुलाया जाए। फिर क्या है उसके सीने पर हल्के से मालिश किया जाए और साथ ही साथ वो ये बताते हैं यतीश अग्रवाल की यहाँ पर कोई दर्दनाशक गोली हो तो उसे दिया जाए। अगर पहले से ही इस रोग का वो रोगी है तो सैबिटिट नामक जो उसके पास गोली रहती है उसके जीभ के नीचे रखा जाए। तुरंत जो है मोबाइल यानी तुरंत हृदय चिकित्सा वाहन बुलाया जाए, क्योंकि रोगी के लिए उस वक्त एक एक पल भी बहुत मूल्यवान रहता है उसके जीवन के लिए। इसलिए तुरंत मोबाइल चिकित्सा वाहन तुरंत बुलाया जाए और जो है रोगी के लिए एक एक क्षण भी, एक एक पल भी उसके लिए बहुत मूल्यवान रहता है। तो ये सारा जो है प्रथम प्राथमिक उपचार जो है उस रोगी के साथ इस तरह किया जाए, इसके बारे में यतीश अग्रवाल कहते हैं। एंजाइना जैसे लक्षण किसी अन्य रोग में भी हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर कोस्टोकॉन्ड्राइटिस में भी ये लक्षण देखे जा सकते हैं, जबकि जोरों से सीने में और फसलियों के जो संगम स्थल है उसमें जोरों का दर्द उठता है, ये लक्षण हम देख सकते हैं। जोरों का दर्द वहां पर भी होता है, जिसमें रोगी को कंधा यानी गर्दन और जो है उसके कहे गर्दन में उसके बाजू में इस तरह का दर्द उठने लगता है। ये दर्द जो है वो कहे एक यानी ये दर्द जो है लगातार रहता है, जबकि एंजाइना का दर्द जो है वो छूट छूट कर आता है, लेकिन ये जो रोग है इसमें दर्द जो है लगातार रहता है, लेकिन एंजाइना का दर्द जो है वो लगातार नहीं रहता, बल्कि छुट छुट कर वो दर्द आता है। अगर यहाँ पर फिर ये भी बताया गया है कि अपज में जो है मितली की शिकायत रहती है और कहें बेचैनी भी रहती है अपज में, यानी जबकि ठीक से डाइजेशन नहीं होता उस वक्त मितली की और क्या है यहाँ पर मितली की शिकायत हो सकती है, बेचैनी हो सकती है। और एंजाइना जैसी बीमारी में भी क्या है उसके लक्षण भी मितली होना और क्या है बेचैनी हो सकती है, जबकि थोड़ा भी यहाँ पर संदेह हो संशय हो तो तुरंत क्या है, डॉक्टर के पास जाना आवश्यक है। इस तरह से यतीश अग्रवाल इस क्या है, अन्य बीमारियों में भी ये लक्षण पाए जाते हैं, लेकिन वो लक्षण में क्या है, दर्द लगातार होता है। ENJAYNAA का दर्द क्या है, छूट छूट कर आता है, इसके बारे में यहाँ पर वो बताते हैं। लेकिन कुछ भी हो, एक बार डॉक्टर की सलाह लेना बहुत ही आवश्यक है, ये, ये भी बात यहाँ पर वो कहते हैं। तो आज मैंने आपको क्या है, ENJAYNAA और हृदय संबंधी बीमारी जो है, हार्ट अटैक और ENJAYNAA क्या है, DIL KA DOURA और ENJAYNAA क्या है और इसके लक्षण और किस, किन कारणों से ये सारी, ये क्या है, किन कारणों से ये बीमारी आती है, इसके बारे में जानकारी दी। यहाँ पर जो किन बीमारियों में ये लक्षण पाए जाते हैं, हृदय संबंधी जो बीमारी होती है जिसमें जो लक्षण होते हैं वही लक्षण और किन बीमारियों में हम देख सकते हैं, इसके बारे में जानकारी दी। आगे की कक्षा में और भी इस पाठ के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।